तो चलो सबसे आगे हमरे मन देखब राहेर कर बारे में। तो राहेर कर उन्नत प्रभेद कौन कौन है? राहेर कर उन्नत प्रभेद में बिरसा अरहर एक और बहार आहे। बिरसा अरहर 210 दिन में तैयार हो जाए, बहार 270 दिन में तैयार होल। बिरसा अरहर एक कर औसत उपज 12 से 15 क्विंटल प्रति हेक्टर होयल और इकर विशेष गुण ई आहे कि ई मिश्रित खेती लगिन उपयुक्त है। बाहर कर उपज 20 से 25 क्विंटल प्रति हेक्टर तक होयल और एहो मिश्रित खेती लगिन उपयुक्त होयल। अब चलो देखब कि इकर ले खेत कर तैयारी, खेती कर काम कैसन करल जाए। खेती कर तैयारी दो तीन धाव खेत के बेस नियर जोइत के पाटा चलाए देख चाहिए। जोतेक बेरा गोबर कर सड़ल माइंद के पाँच टन खेत में बेस से मिलाए देख चाहिए। राहेर टाण भूई कर फसिला है, सेहे लगिन खेत में पानी नी रहे चाहिए। अब देखो बुने कर बेरा कैसन है, कौन है। राहेर के जून कर मधे ले जुलाई कर मधे तक बुन लेक चाहिए। बिहिन कर दर कानियर रहे भाई, बिहिन दर 20 किलोग्राम प्रति हेक्टर होए चाहिए। आप चलो देखब कि राहेर के बुनल बादे अब इकर में उर्वरक कौन कौन डालल जाए। राहेर कर खेती लगिन उर्वरक में 25 अनुपात 50 अनुपात 25 अनुपात 20 किलोग्राम एन पी के एस प्रति हेक्टर कर दर से 110 किलोग्राम प्रति हेक्टर और चूना चार क्विंटल प्रति हेक्टर कर दर से प्रयोग करल बेस रहेल। इकर अलावे यूरिया के 12 किलोग्राम प्रति हेक्टर में डीएपी के 110 ग्राम प्रति हेक्टर और म्यूरेट ऑफ पोटास के 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर में प्रयोग करे चाहिए। राहेर कर खेती में जीवाणुओं खाद कर प्रयोग बेस रहेल। बुने कर पहले बिहिन के राइजोबियम कल्चर से दवाई करे चाहिए। चलो अब निकाई गुड़ाई देखा थी। राहेर कर खेती में दो धाव निकाई गुड़ाई करे कर दरकार आहे। पहिल धाव निकाई गुड़ाई बुने कर 25 से 30 दिनक भीतरे और दोसर धाव 40 से 45 दिनक भीतरे कर देख चाहिए। अब चलो एहो फसल मन में पिलुआ मन लागे ना, बीमारी मन होयल तो उकर संरक्षण का लखे करल जाए। पौधा संरक्षण, पिलुआ कर रोकथाम, फली छेदक। राहेर में बगरा फली छेदक होए जाएन। पिलुआ मन फर के छेद के दाना मन के खाए जाएन।
फल माखी पिलवा कर छुआ पिलवा दाना मन के नुकसान करेन और फली बग फर मनक रस के चूस लेन। इकर चलते फर मनक बाढ़े रुक जाए। इकर रोकथाम कैसन करल जाए? ई पिलवा मन के रोके के लिए दो या तीन धाव पिलवा नाश करैया दवाई के छिड़के के चाहिए। पहिल छिड़काव इंडोक्सा कार्ब शून्य दशमलव पाँच मिलीलीटर प्रति लीटर पानी कर प्रयोग उ बेरा करल जायल जखन फसल में पचास अनुपात बारह फूल निसक जायल। दोसर छिड़काव पंद्रह दिनक भीतरे मोनोक्रोटोफॉस तरल एक दशमलव शून्य लीटर प्रति हेक्टर से कर देख चाहिए। बीमारी कर रोकथाम। उकठा बीमारी। जे पौधा बीमार होयल सेकर पतई मन पियर हो जाए और पौधा मन मुरझाए के सूख जाए। पौधा कर हेठे बटे कर भाग जे रहेल से करिया हो जाए। अभी बीमारी कर रोकथाम कैसे करूँ? इके रोके के लागिन राहेर संगे जवार के लगाए देख चाहिए। जे पौधा मन में बीमारी हो जाए सेके उखरा के पोड़ाए देवे। चलो अब देखा थी इकर रोकथाम कैसन करल जाए। इके रोके के लागिन राहेर संगे जवार के लगाए देख चाहिए। जे पौधा मन में बीमारी हो जाए सेके उखराए के पोड़ाए देवे। बसंत बहार, शरद और अरहर एक रोग रोधी किस्म के लगाए चाहिए। बिहीन कर दवाई कार्बेंडाजिम दो ग्राम प्रति किलोग्राम बीज कर दर से कर देवें। खेत में ऐदका से ऐदका गोबर कर सड़ल माइंद और खरी कर प्रयोग करें। खरपतवार कर नियंत्रण। खरपतवार कर नियंत्रण लगिन फ्लूक्लोरालिन 45 ईसी दो लीटर प्रति हेक्टर कर दर से खेत कर आखिरी बेरा कर तैयारी में कर देख चाहिए। अब इतना करल बादे हमरे कर फसल तैयार है, हमरे कर राहेर तैयार है, तो ओकर कटनी, दौरी या कि दाना कर भंडारण कैसे करल जाए। राहेर कर फर जखन पाइक जाए तखन हसुआ से काट लेवें और रौद में सुखाए देवें। तले समाट से पौधा मन के ढेढ़ाए के दाना के छिनकाए देवें। राहेर कर दाना के रौद में बेस से सुखाए के भंडारण कर लेवें।